Hey guys, this is Rahul Mannan back with another interesting video. Guys, इस वीडियो में हम बात करेंगे Facebook ad account ban के बारे में, जो इतने सारे फेसबुक ad account लोगों के बैन हो जाते हैं। उन्होंने मतलब पहली ऐड चलाई और बैन, कुछ लोगों के ऐड चल गई, अप्रूव हो गई, उसके बाद बैन हो जाते हैं, ठीक है, दो चार दिन बाद चलने के ऐड। तो जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे स्क्रीन पर मेरा एक ad account है, ठीक है, बैन हो रखा है, जैसे कि आप देख सकते हो पूरा Business Manager ही बैन हो गया है। अब मैं इस Business Manager के अगर मैं आपको दिखाऊँ बिजनेस सेटिंग पे आके, जैसे कि आप बिजनेस सेटिंग में देख सकते हैं, यहाँ पे मैं अगर आपको ad account दिखाऊं, सो ad account disabled, मतलब कोई ad account मैं यूज़ नहीं कर सकता यहाँ पे। अगर पिक्सल हो, सो जो सबसे मेन पिक्सल होता है, हमने इतने दिन ऐड चलाई, जो जैसे कि मैंने आपको बताया पिक्सल एक दिमाग होता है जिसमें सारा डाटा स्टोर होता है। स्टार्टिंग में बच्चा होता है Business Manager, फिर जैसे डाटा स्टोर करता जाता है समझता जाता है कि हमारी टारगेटेड ऑडियंस ये है, हम ज़्यादा ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं अपनी ऐड को, अच्छा आर ओ आई आ सकता है। सो पिक्सल बहुत ज़रूरी होता है। अब जैसे कि आप देखेंगे यहाँ पे आके पिक्सल भी देखिए आप डिसेबल्ड है, हम कहीं शेयर नहीं कर सकते, कुछ नहीं कर सकते। सो इसी का मैं सोल्यूशन लेके आया इस वीडियो में। ये वीडियो देखने के बाद मैं गारंटी दे सकता हूँ आपको, आपको कभी फेसबुक ad account ban होने की दिक्कत नहीं आएगी। बैन तो होंगे, बैन होते रहेंगे, लेकिन मैं आपको एक ऐसा सोल्यूशन दे दूंगा ना कि भले जितने मर्जी फेसबुक आपके अकाउंट बैन कर दे, आप मतलब आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। आप, आपका बिजनेस चलता रहेगा, आपका पिक्सल का जो डाटा है कहीं लॉस्ट नहीं होगा। मेन सबसे पिक्सल का डाटा ही होता है, जो मेरा इसमें करीब डेढ़ दो लाख लोगों का डाटा था, मतलब जो मेरी वेबसाइट पे आए थे, विजिट करा था, करीब मतलब पचास साठ हज़ार करीब लोगों ने मुझे ईमेल्स दी थी, लीड्स का डाटा था, बहुत सारा डाटा था इसमें, सब लॉस्ट हो चुका है, ठीक है। लेकिन मैं जो भी आपको सोल्यूशन बताऊंगा उससे मतलब मे भी कई लोगों को पता हो, मे भी कईयों को ना पता हो। मैं इस सोल्यूशन को पहले से ही जानता था और अभी मैंने एक मैंने कोर्स लिया था, वहाँ पे मुझे इस थोड़ा अच्छे से मैं इसको समझा, अच्छा मैं यही यूज़ कर रहा हूँ जिससे मेरा ad account ban नहीं होता, मैंने सोचा क्यों ना इसको सिखाऊँ भी। सो सोल्यूशन ये है गाइस, Business Manager स्ट्रक्चर। जो हमारा हम फेसबुक का Business Manager बनाते हैं ना, उसमें स्ट्रक्चर होना चाहिए। काफ़ी सारे लोग क्या करते हैं, वो एक Business Manager बनाते हैं, ठीक है, एक Business Manager बनाया, ऐड चलाई, पैसे खर्च करे, मे बी पहली बार में हो गई ऐड अप्रूव तो ठीक है, उन्होंने चलाई, फिर ad account बंद हो जाता है, ठीक है, उनका सारा पिक्सल का डाटा लॉस्ट हो जाता है। मान लीजिए उनके पास एक का Business Manager है, उनके पास ad account एक है, उन पिक्सल एक है, ठीक है, उन्होंने चलाई, मे बी ad account दो है, पिक्सल दो, सारा डाटा उनका लॉस्ट हो गया, ठीक है, जो उन्होंने पैसे खर्च करे थे। और मे बी कईयों का पहली बार में ही हो जाता है ब्लॉक, क्योंकि फेसबुक की पॉलिसीज़ ऐसी हैं। सो, आप जितनी पॉलिसीज़ पढ़ लें सब कर लें, लेकिन आपको फेसबुक ad account ban होने की दिक्कत आएगी। और अब तो Business Manager ही बैन हो जाता है, जैसे कि आपने मेरा देखा बैन हो रखा है। सो सोल्यूशन क्या है गाइस, सोल्यूशन ये है जो स्क्रीन पे है। सो, आपको कभी भी गाइस एक जो आपको Business Manager का स्ट्रक्चर करना है, आपको ऐसे करना है, आपको एक नहीं रखना, लोगों का सिर्फ एक होता है मास्टर Business Manager जिससे वो ऑपरेट करते हैं, ठीक है, ऐड चलाते हैं, डाटा स्टोर करते हैं। आपको ऐसा बिल्कुल नहीं करना है, आपको एक Business Manager बनाना है। जैसे कि एक Business Manager है, इसमें क्या करोगे आप, सिर्फ डाटा स्टोर करोगे। एक, एक ad account होगा, एक पिक्सल होगा, उस पिक्सल में आप सिर्फ डाटा स्टोर करोगे। वैसे आप और भी पिक्सल्स बना सकते हो, एक Business Manager में आप 10 पिक्सल तक बना सकते हो। सो आप अलग-अलग, मतलब सिर्फ जो ये Business Manager का मास्टर Business Manager, इसमें आप ad account बिल्कुल एक भी ऐड नहीं चलाओगे, सिर्फ आप पिक्सल से डाटा स्टोर करोगे। मान लो आपके एक प्रोडक्ट के लिए एक पिक्सल हो गए, 10 पिक्सल तक आप रख सकते हो, ठीक है, दूसरे के लिए दूसरा पिक्सल। सो ऐसे कर सकते हो आप। और आपका ये मास्टर Business Manager रहेगा, स्टार्टिंग में आपका एक ही पिक्सल होगा, ठीक है, सो आपको दिक्कत नहीं आएगी। बाद में आप क्या कर सकते हो, कई मास्टर Business Manager रख सकते हो। अभी फिलहाल आप एक हो गया। अब फिर आपको क्या करना है, आप सोचोगे चलो मैं पिक्सल डाटा तो स्टोर कर रहा हूँ, अब मैं ऐड किससे चलाऊँ, तो ठीक है। सो आप क्या कर सकते हो, आप एक अपने फ्रेंड का एक प्राइमरी Business Manager बना सकते हो। प्राइमरी Business Manager बनाने के बाद उसमें एक ad account बना लीजिए, ठीक है, उसमें भी एक पिक्सल बना लीजिए और वो पिक्सल भी अपने लैंडिंग पेज पे लगा दीजिए। ये पूरा पहले वाला भी लैंडिंग पेज पे लगाना है, दूसरे वाला भी। कई लोगों को पता ही नहीं है कि वो एक लैंडिंग पेज पे कई पिक्सल लगा सकते हैं, ठीक है। सो आप लगा सकते हैं, बिल्कुल ईजी होता है। मैं दिखाऊंगा इस वीडियो में कैसे लगाते हैं। अभी मैं आपको बेसिक थ्योरी बता रहा हूँ, फिर मैं आपको प्रैक्टिकल भी करके दिखाऊंगा। सो आपने यहाँ पे हाँ, एक ad account बना लिया, एक पिक्सल बना लिया, ये भी आपने अपने लैंडिंग पेज में लगा लिया। जैसे कि अगर आप देखेंगे, हाँ, ये जो मेरा Rahul Mannan का है, जो अपना अफिलिएट सीक्रेट्स का, यहाँ पे दो पिक्सल है, एक मेरा मेन है, एक मेरा टेस्ट पिक्सल है। सो यहाँ पे दो पिक्सल आ रखे हैं, जैसे कि आप देख सकते हो दो पेज के पिक्सल आ रहे हैं। सो ऐसे आपका दो, एक पे आप डाटा कलेक्ट कर रहे हो, एक पे आप ऐड चला रहे हो। एंड लेकिन गाइस एक दिक्कत ये आ सकती है कि आपने ये दोनों पिक्सल इंस्टॉल कर रखे थे, आप ऐड चला रहे थे अच्छे से, और कभी ये ad account ban हो गया, ये Business Manager बैन हो गया। सो अब आप क्या करोगे, क्या आप दोबारा इससे चलाओगे? क्योंकि आप इससे तो आपको चलाएं तो आपको जब के जब दोबारा नया Business Manager बनाना पड़ेगा, वो भी अपने किसी दोस्त की आईडी ले सकते हो। अपने सारे दोस्तों को बोल सकते हो कि आपको अपनी आईडी से एक Business Manager बनाने दे, फिर आप जो उसका Business Manager है अपने जो मास्टर Business Manager से कनेक्ट कर सकते हो आप, ठीक है। एक Business Manager से आप कंट्रोल कर सकते हो। या अगर, या अगर आपको ज़्यादा ही सेफ खेलना है, बिल्कुल आपको कनेक्शन ही नहीं रखना, तो आप क्या कह सकते हो अपने दोस्त से कि यार भाई मेरे को दिखा दे, मैं कोई तेरी आईडी का मिसयूज़ नहीं करूँगा, बस मैं Business Manager ऑपरेट करूँगा। मैं ऐसे ही करता हूँ, मैं तो आईडी से लेता हूँ, मुझ पर मेरे जो दोस्त हैं ट्रस्ट करते हैं। सो अगर आपके ऐसे ही दोस्त हैं जो आप पर ट्रस्ट करते हैं तो आप उनसे ले सकते हो। सो ऐसे आपके आपको एक नहीं बनाना, ऐसे एक प्राइमरी आपका हो गया Business Manager, एक आपका डाटा कलेक्ट करने के लिए हो गया, एक आपका प्राइमरी हो गया ऐड चलाने के लिए, एक आपका सेकेंडरी ऐड चलाने के लिए हो गया, और एक आपका डमी अकाउंट हो गया जो मतलब आपका ही होगा, ठीक है, आपके नाम से। आप ज़रूरी नहीं है कि आप फेसबुक पे एक ही आईडी बना सकते हो, आप दो दो तीन तीन बना सकते हो। अगर मेरे Rahul Mannan सर्च मारोगे मेरी दो तीन आईडीज़ आ जाएंगी, लेकिन उसमें से दो ही हैं अभी मेरी, ठीक है। अगर मैं आपको दिखाऊँ, फेसबुक पे आया हूँ, ठीक है, फेसबुक पे इधर मैंने स्विच अकाउंट करा, आप स्विच अकाउंट करके देख सकते हो दो Rahul Mannan की आईडीज़ आ रही हैं, दो मेरे दोस्त की आईडी हैं सेम। सो गाइज अपने दोस्तों से कहिए कि अपनी दो दो आईडीज़ बना ले, एक तो उनकी जो होगी और एक और बना ले, ठीक है। क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं कर सकते कि आप डायरेक्टली अपने दोस्त से कहें एक आईडी बना ले और वो मेरे को दे दे, नहीं नहीं, फेसबुक इसको एज ए स्पैम समझता है कि किसी ने नई आईडी बनाई, उसको डायरेक्टली Business Manager बनाया, उसका ऐड चला, वो एज ए स्पैम है। सो आपको अपने दोस्त से कह के रखना है कि पहले तो उसकी आईडी ले ले जो भी है, उससे बोले एक और भी बना ले, उसको यूज़ करते रहे, मतलब हफ्ते में एक पोस्ट डाल दे, ठीक है, उसको ऑथेंटिक सी बनाए, फिर उस पर एक Business Manager बनाए। आप एकदम से नई आईडी लेके नया Business Manager मत बनाए, आपका बैन हो जाएगा तुरंत ही। जैसे कि आप स्ट्रक्चर देख रहे हैं, एक आप मास्टर Business Manager बना लीजिए, उसका पिक्सल डाल दीजिए अपने लैंडिंग पेज में, दूसरे का भी पिक्सल डाल दीजिए, तीसरे का भी पिक्सल डाल दीजिए, चौथे का भी पिक्सल डाल दीजिए। मैंने अभी दो के ही डाल रखे हैं, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ अगर आप चार बिल्कुल आप सेफ खेलना चाहते हैं आप चार के ऐसे डाल सकते हैं कि अभी अगर आपका ये वाला हो गया बैन तो आपका सेकेंडरी काम आ जाएगा ऐड चलाने। पिक्सल तो तीनों के हैं तो आपको कनेक्ट भी नहीं करने पड़ेंगे पिक्सल वो अकाउंट Business Manager कनेक्ट भी नहीं करने पड़ेंगे क्योंकि इसका पहले से पिक्सल होगा तो आप इस पर आ सकते हैं डायरेक्टली ये बैन होने के बाद। फिर यही बैन हो गया तो आप ये टेस्टिंग वाले पे आ सकते हैं। बाकी इस, इसको आप मत रखिए, इसको आप टेस्टिंग के लिए रखिए, कोई नया प्रोडक्ट कुछ टेस्ट कर रहे हैं। और एक और गाइस एक चीज़ नोट करने वाली है कि आप जब आपका प्राइमरी मान लीजिए, मैं आपको दिखाता हूँ, जो मेरा प्राइमरी Rahul Mannan का था, ठीक है, मैं इससे ऐड चला रहा था, मेरा प्राइमरी डोमेन था, मैं इस पर ऐड चला रहा था, लेकिन ये मेरा कुछ ऐड मेरी डिसअप्रूव हो गई थी। सो उसके बाद मैं ये डोमेन अगर मैं किसी दूसरे Business Manager पे यूज़ करता हूँ तो मेरा वो Business Manager भी करंटली एकदम से ही ब्लॉक हो जाएगा, भले उसकी ऐड अच्छी हो। क्यों? क्योंकि गाइस फेसबुक क्या करता है, वो ब्लैक लिस्ट कर देता है, आपके कार्ड होगा जो उसको ब्लैक लिस्ट कर देगा, आपके डोमेन को ब्लैक लिस्ट कर देगा कि आप कभी भी फेसबुक पे इस डोमेन से ऐड नहीं चला सकते। मैं मुझे यही पता है, मेरा एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, मैं नहीं चला पाता, क्या पता आपकी चल जाए, लेकिन आपको मैं बिल्कुल सेफ खेलता हूँ। सो, अगर मेरा ये डोमेन हो गया, मेरा ब्लैक लिस्टेड हो गया, सो, मैंने क्या करा, जब मुझे दूसरा मुझे ऐड तो चलानी थी, मैंने क्या करा, मैंने तुरंत ही दूसरा एक डोमेन लिया अफिलिएट सीक्रेट्स के नाम से, सेम आप देख सकते हैं, सेम है बिल्कुल, बस डोमेन अलग है। एंड यहाँ पे अगर मैं आप यहाँ पे देखें, अगर ये नाम ईमेल डाली, गेट एक्सेस करा, Rahul Mannan slash V S L X पे पहुँच जाएगा। इस पर भी अगर मैंने करा तो ये भी Rahul Mannan डॉट कॉम पर जाएगा। मतलब सिर्फ लैंडिंग पेज है, बाकी ये redirect Rahul Mannan dot com पर ही हो रहा है। मतलब गाइज अपना डाटा सारा कलेक्ट हो रहा है। सो, ऐसे आपको खेलना है कि यहाँ पे आऊँगा, यहाँ पे भी, यहाँ पे एक ही पिक्सल है अभी, ठीक है, क्योंकि मैं ऐड चला रहा था, यहाँ पे दो पिक्सल है, क्योंकि यहाँ पे एक मास्टर पिक्सल भी है। सो आपको ऐसे ही खेलना है। अगर आपका प्राइमरी ऐड वाला बैन हो जाता है, आप ऐड चलाते बैन हो जाता है, तो आपको सेकेंडरी से सेम डोमेन पे सेम जो आपका डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड है वो यूज़ नहीं करना है। यहाँ सेकेंडरी पे आपको नया डोमेन यूज़ करना है, ठीक है, और नया आपको कार्ड यूज़ करना है, फिर ये बिल्कुल सेफ रहेगा। पिक्सल आप इसी का यूज़ कर सकते हो, जो पिक्सल है आप मास्टर वाले का यूज़ कर सकते हो, आप शेयर कर सकते हो जो इस Business Manager को। इससे मैं आपको दिखाऊंगा कैसे करते हैं, कनेक्ट कैसे करते हैं दो Business Manager और उसके जो मतलब एसेट्स हैं वो कैसे कनेक्ट करते हैं, यानी पिक्सल ad account पेजेस कैसे कनेक्ट करते हैं, तो वो भी मैं आपको सिखाऊंगा, ठीक है। सो ऐसे ही आपको रखना है, अपने डोमेन यूज़ करो। अब थोड़ा सा झंझट है गाइस, बिजनेस करना थोड़ी सी झंझट झेलनी पड़ती है, ठीक है, थोड़ा सा आपको काम करना पड़ेगा, बिल्कुल ईजी नहीं होगा कि मैं आपको एक ट्रिक बता दूँ उससे आपका अकाउंट कभी बैन नहीं होगा। यही एक जो जड़ से इलाज है यही है जिसको मैं फॉलो करता हूँ, जिसको जो बड़े बड़े मार्केटर्स हैं, फेसबुक एड एक्सपर्ट्स हैं, इसी स्ट्रेटजी को यूज़ करते हैं। क्योंकि जो जितनी भी आप कोशिश कर लो आपका ad account ban होगा ही। बड़े से बड़े लोगों का होता है जिन्होंने करोड़ों रुपए खर्च कर रखे होते हैं, उनका भी बैन हो जाता है। सो आपको और हमारा क्या है। सो गाइस अब हम क्या करते हैं, अभी मैं एक नया अपना अकाउंट बना रहा था क्योंकि मेरा एक सेकेंडरी अकाउंट है, मतलब जो मेरा क्या था, जैसे कि मेरा स्ट्रक्चर है पूरा, बस मेरे पास भी पूरा स्ट्रक्चर है, मैं प्राइमरी यूज़ कर रहा था, मेरा प्राइमरी बंद हो गया है, ठीक है। तो मैं अभी सेकेंडरी यूज़ कर रहा हूँ, लेकिन मैं दोबारा से एक प्राइमरी अकाउंट और बना रहा हूँ ताकि कभी कोई सेकेंडरी में दिक्कत आए तो मैं दोबारा प्राइमरी पे शिफ्ट कर जाऊँ। तो मेरे पास एक बैकअप के लिए दोबारा, जैसे आपका एक बैन हो तो आप दूसरा किसी अपने दोस्त की आईडी से बना लें। तो मैं पूरा फॉलो कर रहा हूँ। अभी मेरा एक बैन हो गया था, जैसे कि आपको मैंने दिखाया एक Business Manager चला गया पूरा, लेकिन डाटा मेरे पास पहले ही था मास्टर Business Manager में। जो हमारा मास्टर Business Manager उसमें डाटा पहले था, डाटा की टेंशन नहीं है। मैं एक नया अकाउंट बनाऊँगा और डाटा इससे ले लूँगा, जो अपना मास्टर Business Manager है, पिक्सल इससे कनेक्ट कर लूँगा। सो आपको दिखाता हूँ कैसे। ये आईडी है, यहाँ पे मैं गया business dot Facebook dot com पे, पे क्लिक करा मैंने, एक सेकंड, हिंदी लैंग्वेज हो रखी है, इसको इंग्लिश कर लेते हैं, ठीक है। सो क्रिएट अकाउंट, ठीक है, नाम दे दीजिए आप, मैं अपना कोई भी नाम देते हैं, Rahul Mannan. बिजनेस मैन, आपको नाम डालना है, आपकी कंपनी है, प्रोप्राइटरशिप है, प्राइवेट लिमिटेड है, मेरी है लेकिन मैं भी नहीं डाल रहा, मैं Rahul Mannan डाल रहा हूँ सिंपल, ठीक है। नाम है यहाँ पे, जो जिस भी आईडी से बन रहा है वो आएगा। सो गाइस यहाँ पे मैं बिजनेस ईमेल आईडी, यहाँ पे आप बिजनेस ईमेल आईडी डाल सकते हैं, जैसे कि मेरी है hello at the rate Rahul Mannan dot com. मैं वो नहीं डाल रहा अभी, मैं जो मेरे दोस्त की है आईडी ये डाल रहा हूँ। मैंने सबमिट कर दिया, अब देख सकते हैं कंफर्मेशन ईमेल जाएगी, ठीक है। अब ये कह रहा है वेरीफाई बिजनेस ईमेल, सो यहाँ पे हमारी आ चुकी होगी। हम सोशल में जाते हैं, अभी नहीं आई है, ये आ गई कंफर्म your business email, ठीक है। यहाँ हम कंफर्म नाउ पे क्लिक कर देंगे। ये पता नहीं क्या दिक्कत आ रही है, बार बार हिंदी से इंग्लिश ट्रांसलेट हो रहा है। सो ये हमारा वेरीफाई हो गया Business Manager. अब हमें यहाँ कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। अब बस हम क्या करेंगे, जो पेज है <laughs> ये गाइस पूरा हिंदी में आ गया, सो कोई नहीं, हिंदी में यूज़ कर लेते हैं। ये ad account है, विज्ञापन खाते, आई थिंक ये पेज है। सो पेज हमें क्या करना होगा, जोड़े आ रहा है। सो मैं हम या तो हम खुद एक नया पेज बना सकते हैं या हम कोई पेज जोड़ सकते हैं, कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। हिंदी में आ गया, अब इंग्लिश में उसे ट्रांसलेट नहीं, यहाँ से ऑप्शन हट गया। सो कोई नहीं, बाद में मैं कर लूँगा, अभी मैं आपको दिखाता हूँ। एक सेकंड, अच्छा नहीं रहेगा, मैं सेटिंग देख लेता हूँ। सो गाइज यहाँ पे मैंने इंग्लिश में कर लिया है दोबारा, ठीक है। सो हमारा हो गया ठीक। अब गाइज जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे आ, सबसे पहले हम क्या कर सकते हैं गाइस, जो हमारा Business Manager है, जो हमारा मास्टर Business Manager है, हम उसको कनेक्ट कर सकते हैं। अब जैसे कि यहाँ पे आ रहा है, हम रिक्वेस्ट एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे ऐड करके हम गेट स्टार्टेड, हम यहाँ पे जो पर्सन है जो हमारा, हम खुद ही हैं, तो अपना नाम डाल के, ईमेल आईडी डाल के, ठीक है। और जो बिजनेस आईडी है, जो मतलब जो हमारे मास्टर Business Manager है उसकी आईडी है, वो यहाँ पे डाल के हम कनेक्ट कर सकते हैं। ब्रांड और बिजनेस डाल दें यहाँ पे, पार्टनर रोल, यहाँ पार्टनर रोल डाल दें। सो यहाँ पे आप डाल के रिक्वेस्ट एक्सेस कर सकते हैं और वहाँ पे आपको एक नोटिफिकेशन आ जाएगा एक्सेस करने के, एक्सेस देने के लिए, ठीक है। या फिर आप क्या कर सकते हैं, उस आप मास्टर Business Manager में चले जाइए कि आपका ही है, और वहाँ पे आप ऐड एसेट्स कर दीजिए, ज़्यादा ईजी होगा, ठीक है। रिक्वेस्ट एक्सेस करने से अच्छा आप ऐड करें, बिजनेस आईडी डालें जो भी है उसको नेक्स्ट करें, और नेक्स्ट करने के बाद ये डायरेक्टली आपसे पूछ ले क्या क्या आप एक्सेस देना चाहेंगे उस बिजनेस आईडी को। आपको क्या करना पड़ेगा, इस जो आपने नया Business Manager बनाया है, ठीक है, इसकी आईडी आपको लेनी होगी बिजनेस इन्फो में जाके, बिजनेस आईडी है, ठीक है, आपको लेनी होगी, अपने नोट पैड में कॉपी कर लीजिए और दोबारा आइए पार्टनर्स में, ऐड शेयर मतलब ये आपको उस वाले में करना है जो आपका मास्टर होगा। आपको यहाँ पे अपनी वो डाल देनी है, ठीक है। तो खुद से ही कह रहा है खुद ही की है, ओन बिजनेस आई डाल दी, लेकिन वहाँ पे ऐसा नहीं कहेगा। नेक्स्ट कर दीजिए और आपको एक्सेस देने के लिए कहेगा कि आप अपने Business Manager से क्या क्या एक्सेस देना चाहते हैं जो इस वाले अकाउंट को जो आपने नया बनाया होगा, ठीक है। आपको ऐसा करना होगा और आपका सब कुछ यहाँ पे शो हो जाएगा। पेजेस जो भी आप एक्सेस देंगे पेजेस आ जाएगा यहाँ पे, पिक्सल आ जाएगा यहाँ पे। ad account आप यहाँ पे खुद बना लीजिएगा, add create new ad account, ठीक है। ad account का पूरा प्रोसेस सिंपल है, आप डाल दीजिए, मैं कुछ भी डालूँ, ठीक है। नेक्स्ट माई बिजनेस क्रिएट, अब यहाँ पे खुद ही को एक्सेस देने के लिए बोल रहा है, ठीक है, हमने दे दिया साइन और क्लोज। अब जैसे कि आप देख सकते हैं ad account बन गया। सो हम बात कर लेते हैं Pixel Setup करने की कि आप Pixel Setup कैसे कर सकते हैं। सो गाइज ये काफ़ी सिंपल है, आपको बिजनेस सेटिंग में आके आपको डाटा सोर्स में आ जाना है, इसको आपको ओपन कर लेना है, पिक्सल दिखेगा आपको, पिक्सल पे क्लिक कर लेना है और यहाँ आपको दिखेगा कि जो हमारा Business Manager है उसमें कोई Pixel Setup नहीं है। अगर आपका है तो अच्छी बात है, नहीं है तो आप ऐड कर लें, ठीक है। हमारे पास नहीं तो हम ऐड कर लेते हैं Rahul Mannan पिक्सल, ओके ये ऑप्शन है, इधर छोड़ दें इसको, कंटिन्यू करें एंड आपको सेटअप पिक्सल नाउ पे क्लिक करना है and pixel manually, okay setup pixel manually. And यहाँ पे गाइज आपको दो तरह के पिक्सल दिखेंगे, एक होता है गाइज बेस पिक्सल जो बेस कोड होता है, एंड एक होता है गाइज इवेंट कोड। जैसे कि बेस पिक्सल क्या हो गया कि आप एक वेबसाइट पे गए, पेज व्यू, यानी आपने वेबसाइट को विजिट करा, एक विजिट का पिक्सल, तो इसको पेज व्यू कहते हैं। एक होता है इवेंट कोड पिक्सल, सो उसका क्या होता है इवेंट हुआ, यानी अगर आप किसी लाइक वेबसाइट पे गए, आपने अगर चेकआउट कर ऐड टू कार्ट करा तो एक इवेंट है, ठीक है। आपने अगर लाइक परचेस करा वो एक इवेंट है। सो इवेंट कोड अलग होता है, बेस कोड अलग होता है। तो ये बेस कोड है, हम इस बेस कोड को कॉपी करा, ठीक है। अभी आपके लिए थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड होगा, आप सिंपल ये समझ लीजिए। अगर आपको Pixel Setup की वीडियो देखनी है कि Pixel Setup करते हैं, वो हमारे कोर्स में पूरी लाइक डिटेल में समझा रखा है इवेंट कोड और बेस कोड। अभी मैं आपको बेस कोड, क्योंकि हमारे इस वीडियो का मोटिव ये नहीं है कि Pixel Setup करना सिखाओ, आपको मोटिव ये है कि आपको एक ऐसा बताऊँ कि एक लैंडिंग पेज पे एक वेबसाइट पे मल्टीपल पिक्सल कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। सो यहाँ पे हमने एक पिक्सल ले लिया, हमने इसे कॉपी कर लिया। अब हम आए अपने लैंडिंग पेज पे। सो लैंडिंग पेज पे आ गए, लैंडिंग पेज पे आके हमारा लैंडिंग लैंडिंग पेज है, ठीक है। यहाँ पे हम सेटिंग में है ट्रैकिंग कोड, आप जो भी लैंडिंग पेज बिल्डर यूज़ कर रहे हैं सो वहाँ पे एक ट्रैकिंग कोड का ऑप्शन जरूर होगा, उस उसे ओपन कर लें। आप जैसे कि यहाँ देख पाएंगे आप कि हमारे पहले से पिक्सल है यहाँ पे, ये Facebook पिक्सल सेम है, अगर आप देखेंगे आप इसको देख लीजिए, ठीक है। फेसबुक पिक्सल कोड आ रहा है, ये स्क्रिप्ट है पूरी and and Facebook pixel code. यहाँ पे हमारा यहाँ दो पिक्सल डले हुए आप देखेंगे तो यहाँ पे फिक्स ये फेसबुक पिक्सल कोड है, यहाँ एंड हो गया, फिर दोबारा फेसबुक पिक्सल कोड है, ये आ गया, ठीक है। अब हम चाहें तो यहाँ पे हम एक कोड डाल सकते हैं, जो भी हमने लिया, ये हमने दूसरा तीसरा डाल लिया। आप देखेंगे तो तीन पिक्सल कोड हो चुके हैं यहाँ पे। सो ऐसे ही आपको मल्टीपल पिक्सल कोड आप डाल सकते हैं, बिल्कुल सिंपल था। मैंने सोचा कि जब भी आपको एक बार बता दूँ, ठीक है।
सो हमारा पिक्सल कोड इंस्टॉल हो गया है, अब हम इसको हटा देते हैं। एंड गाइस ये तो हमारा बेस पिक्सल था, ठीक है। अब हम उसके बाद ही आ जाता है, हम अगर हम कंटिन्यू करें सो हमारा मैनुअली ऐड इवेंट कोड है ना, सो ये इवेंट कोड दिखा रहा है जो हमको ऐड करना होगा, जैसे कि add to wish list, add to cart, ये सारे परचेज का इवेंट कोड है, हमें लेना होगा, ये सारे होते हैं। इसको कॉपी कर लीजिए, इसको पेस्ट कीजिए। एंड जो ये परचेस है आपको सिर्फ ये लाइन जो बीच की लाइन है स्क्रिप्ट के बीच में, और यहाँ पेज भी पिक्सल है, आप देख सकते हैं अभी पेज व्यू आ रहा है, पेज व्यू इवेंट। तो हमें इसके नीचे आके हमें अपना परचेस का ट्रैकिंग कोड डाल देना है, इसको हटा देना है, ठीक है, जो भी करा था ये पिक्सल कोड और पिक्सल एंड, ठीक है, इसको पूरा कॉपी कर लेना है। और जो भी अगर आपका ये हमने परचेस का, सो आप जो थैंक यू पेज होगा आपका, ये परचेस कोड को जो पूरा है वहाँ आप लाइक पेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। ऐड टू कार्ट का सेम ऐसे ही बना सकते हैं, ऐड टू कार्ट पे आएंगे तो ऐड टू कार्ट को कॉपी करें, सेम इसी तरीके से ऐड टू कार्ट का बना ले, कॉपी करके इसे बीच में लगा दे, परचेस का हटा दे, ठीक है। सो ऐसे ही बनेंगे सारे, इसको डिटेल में हमारे कोर्स में बताया। वो बाकी अगर आप अगर सर्च करें गूगल पे how to install Facebook pixel code manual, oh event code manually, so आपको और भी वीडियोस काफ़ी सारी दिख जाएंगी, कोर्स लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको affiliate marketing सीखनी है तो आप कोर्स ले सकते हैं। बस गाइस, सो अपना Facebook pixel code I think आपको आ गया होगा इंस्टॉल करना, ठीक है। तो हम सिंपली इसको हम ओपन इन एड्स मैनेजर पे करके हम यहाँ पे एड्स चला सकते हैं, ठीक है, सिंपल। अब ये हमारा दोबारा से, अब जैसे कि आप देख रहे हैं दोबारा से हमारा नया एक अकाउंट बन गया है। अब दोस्त की आईडी से हमने दोबारा बना लिया। अब जो हम सेकेंडरी अभी मैं यूज़ कर रहा हूँ, अगर दोबारा सेकेंडरी को जाए तो दोबारा प्राइमरी पे आ जाऊँगा। हमने एक्सेस तो सारे दे ही दिए हैं, मतलब मैंने बता दिया है, मैं दे दूंगा बाद में एक्सेस, ठीक है, अभी ज़्यादा लंबी वीडियो जाती। सो हमने दे दी यहाँ पे एक्सेस। अब जब भी सेकेंडरी कुछ होगा हम दोबारा प्राइमरी पे आ जाएंगे, नया सेकेंडरी बना लेंगे, ठीक है। ऐसे ऐसे आपको खेलते जाना है, कभी बैन हो दूसरा दूसरे पे आ जाइए। ये मास्टर यहाँ पे है आपका, पिक्सल की आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, पेज को आपकी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आप खुद ही सारे एसेट शेयर कर लोगे जो नया ad account, जो नए Business Manager बनाओगे। सो कुछ होगा तो इनको होगा, जो आपके हैं ad account दूसरे आपके दोस्तों के उनको होगा। बस गाइस ऐसे ही आप अपने ad account को बचा सकते हैं। ऐसे अगर गाइस आपका ad account ban होता है कभी भी तो आप ये स्ट्रैटेजी यूज़ कीजिए, ठीक है, आपको कभी दिक्कत नहीं आएगी। फिर चाहे फेसबुक आपको जितने भी अकाउंट बैन कर ले आपको दिक्कत नहीं आने वाली। बस आप सीखते जाएंगे कि अच्छा इस, इस बारे में ये गलती हो गई थी, शायद मैंने ये ऐड यूज़ कर लिया, अब नए वाले में वो यूज़ ना करें। और नए वाले में अगर जाओगे तो आप ज़िंदगी भर बनाते ही जाओगे, उसमें मज़ा नहीं है। तो आप गलतियों से सीखो, दूसरा ad account में शिफ्ट आ जाओ, क्योंकि मेन पिक्सल डाटा है। पिक्सल डाटा लॉस्ट हो गया तो आपने जो पैसा खर्च करा पूरा वो मतलब बच्चे को बड़ा करने में, बच्चे को बड़ा करने में पैसे लगते हैं, सब लगता है, ठीक है, तो लॉस्ट हो जाएगा, दोबारा बच्चा आ जाएगा, उसको पालो। सो आपको मेन पिक्सल ही है, ठीक है, पिक्सल को आपको हमेशा वो डाटा रखना है। ad account तो जितने मर्जी नए बन जाते हैं, आपको डाटा रखना हो। नया ad account जब आप ऐड चलाएं तो नए डोमेन से चलाएं और नए कार्ड यूज़ करें, बस ये चीज़ें याद रखें। कार्ड के लिए आप क्या कर सकते हैं, तो सिंपली अगर आपका एक ही अकाउंट का कार्ड है, ठीक है, तो आप क्या कर सकते हैं, आप, आप बैंक में कॉल कीजिए, बोले मेरा अकाउंट जो कार्ड है मेरा लॉस्ट हो गया है, ठीक है, वो आपको नया कार्ड भेज देंगे दो तीन दिन के अंदर, आप वो यूज़ कर लीजिए नए वाले में।
थोड़ा सा रिसोर्सफुल होना पड़ेगा, ये स्ट्रेटजी यूज़ कीजिए, ऐसा स्ट्रक्चर बने अपने Business Manager का और आपको कभी दिक्कत नहीं आएगी अकाउंट बैन होने की। आई होप गाइस इस वीडियो को देखने के बाद आप कभी किसी से सवाल नहीं पूछेंगे कि भाई मेरा ad account ban हो गया क्या करूँ, आप कमेंट्स में कभी नहीं पूछेंगे। बहुत डिमांड थी इस वीडियो के लिए, इसलिए वीडियो बनाई। आई होप अब आप कभी किसी मतलब दूसरे यूट्यूबर के या मेरे कमेंट में कभी नहीं पूछेंगे भाई ad account ban हो गया क्या करूँ। ये कीजिए अगर आपका ad account ban हो गया। यही स्ट्रेटजी मैं यूज़ कर रहा हूँ, यही स्ट्रेटजी मैं आपको रिकमेंड करूँगा यूज़ करने के लिए। बस गाइस इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। एंड गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो subscribe करना ना भूलें। एंड गाइस शेयर कीजिए, बहुत दिक्कत आती है लोगों को Facebook ad account ban की, ये वीडियो शेयर कीजिए अगर आपकी जानकारी में आए कोई जिसका ad account ban हो जाता है। ठीक है, लाइक करना मत भूलिए गाइस, मिलते हैं अगली वीडियो में।